हेलो एवरीवन, मैं हूं मीनाक्षी। मैं आज आपको छोले बनाना बताऊंगी कि मैं किस स्टाइल में छोले बनाती हूं। सबसे पहले मैंने रात भर जो छोले भिगो के रखे थे, इसमें मैंने कुकर में तीन गिलास पानी और छोले जो हैं वो डाल दिए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी आधी चम्मच नमक, ताकि छोले जो हैं वो जल्दी उबल जाएं, जल्दी पक जाएं। और थोड़ी सी मैं डालूंगी इसमें हल्दी, ताकि जो हल्दी का फ्लेवर जो है वो इसके अंदर एकदम अच्छे से आ जाए। और इसमें मैं डालूंगी दो से चार पांच बूंद तेल। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ चाय पत्ती, जो मैंने यहाँ उबलने के लिए चढ़ा रखी थी। ये देखिए, आपको दिखा देती हूँ ये। और इसको गैस को कर देते हैं बंद। और ये चाय पत्ती मैंने आधी चम्मच जो है वो ले ली थी चाय पत्ती, ज़्यादा नहीं लेनी आपको। और इसमें मैं ये चाय पत्ती जो है वो डाल दूँगी, ताकि इससे जो फ्लेवर, जो भी फ्लेवर आएगा वो बहुत ही बढ़िया छोलों का उभर के आएगा। और अब मैं यहाँ गैस मैंने कर दिया है लो मीडियम, और इसमें मैं लगभग आधा गिलास पानी और डाल देती हूँ। और अब इसको बंद कर देती हूँ कुकर को। और इसमें सात आठ सीटियाँ जो है लगवा के फिर मैं आपसे मिलती हूँ। अब ये सारे मसाले ये मैंने तैयार कर लिया। अब मैं बताऊंगी कि इसको हम किस प्रकार से यूज़ करेंगे। ये जो है जीरा पाउडर, ये अमचूर पाउडर, ये अदरक का पाउडर, और ये है काली मिर्च, ये सौंठ का पाउडर, और ये है नमक। अब ये देखिए, मैंने यहाँ पानी इतना अच्छे से परफेक्ट डाला था। अब ये जो सीटी लग रही है इसमें से कोई भी पानी बाहर नहीं निकल रहा है। ये देखिए, एकदम परफेक्ट जो है वो पानी इसमें मैंने डाल रखा है। अब मैं बता देती हूँ आपको आगे। ये है लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, और ये है धनिया पाउडर। और यहाँ मैंने दो तीन जो है साबुत लाल मिर्च ले ली है। अब मैं बताती हूँ इसका कैसे मैं उपयोग करती हूँ। ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा गरम मसाला, अब हम क्या करेंगे, सबको इसके जो बाउल है इसमें मैंने ये सब मसाले तैयार कर लिए हैं, डाल दिए हैं। और अब हम इसको जो मसाला है इसको हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए हमने सारे मसाले जो हैं वो मिक्स कर लिए हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने एक कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैंने डाल दिया है तेल। और अब मैं डालूंगी इसमें तेज़पत्ता, ये है साबुत धनिया का दो फाड़ की हुई, और ये है जीरा, ये है दो लौंग, और ये है एक इलायची, और यहाँ है दालचीनी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा। तेल जो है वो गर्म हो गया है, दालचीनी और ये सब चीज़ें मैं डाल देती हूँ इसमें। यहाँ मैंने तीन टमाटर और दो हरी मिर्च का पेस्ट तैयार कर लिया। यहाँ मैंने सारे मसाले जो हैं वो तैयार कर लिए थे। और यहाँ मैंने तीन जो प्याज हैं उनका पेस्ट तैयार कर लिया। अब ये मसाला जो है वो तड़क गया है। यहाँ मैंने इसमें प्याज डाल दिए हैं, जो प्याज का जो पेस्ट बनाया था वो मैंने डाल दिया है। अब इसको हम भून लेते हैं। प्याज देखिए ब्राउन हो गए हैं, ये देखिए। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट। और अब दो तीन मिनट के लिए सिम पे हम इसको थोड़ा सा पकने देते हैं। ना कोई मीठा सोडा डाला और ना ही कुछ हमने ऐसी चीज़ डाली जिससे, और छोले जो है बिल्कुल ही एक मिनट में पक के तैयार हो गए हैं। ये देखिए एक मिनट तो क्या, सात आठ सीटियाँ तो लगाई हैं हमने। ये देखिए बिल्कुल तैयार है। ये अब मैं इसमें डाल रही हूँ सारे मसाले। और यहाँ तवे पे जो है ना उधर मैंने कस्तूरी मेथी जो है वो भूनने के लिए रख दी। अब ये सारे मसालों का जो पेस्ट है ना ये मैं इसमें डाल देती हूँ। और इसी के साथ जाएगा इसमें हींग थोड़ी सी, क्योंकि छोले हैं तो थोड़ी हींग डालना तो बनता ही है।
और इसको हम पाँच सात मिनट के लिए सिम करके इसको छोड़ देंगे। और यहाँ हम जो ये कस्तूरी मेथी मैंने तवे पे सेकी है ना, सेक के ही डाला करो क्योंकि बिना सेके ना फ्लेवर नहीं आता इसमें। और ये मैंने क्रश करके इसमें डाल दी है, ये देखिए। अब हम इसको पाँच सात मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं। ये देखिए, ये देखिए मसाला बिल्कुल तैयार है। मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। ये देखिए, यहाँ जो है घी तेल इसने छोड़ दिया है। अब हम ये छोले भी तैयार हो गए हैं और इसमें मैं डाल देती हूँ इनके छोले का जो थोड़ा सा पानी है ये। और जो ये सारा मिक्सचर है वो मैं कुकर में डाल देती हूँ। आगे का प्रोसेस अभी मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ बटर। बटर मैंने डाल दिया है, मैंने ढक दिया ताकि जो बटर का जो धुआं है ना ऊपर ना आए। इसमें मैं डाल रही हूँ ये कस जो मिर्च होती है, डेगी मिर्च वो, और इसमें मैं डाल रही हूँ दो लाल मिर्च साबुत। और गैस को मैंने बंद कर दिया था ताकि धुआं धुआं ज़्यादा ना हो। थोड़ा सा बटर हम और डाल देंगे इसमें, ये देखिए। और यहाँ हम डालेंगे थोड़ी सी हींग और डालेंगे। और ये है मेरा सीक्रेट मसाला जो मैंने बनाया था, ये मैं इसमें डाल देती हूँ। मसालों को थोड़ा सा मैं सोते कर लेती हूँ। जो मसाले अब ये मैंने पकाए हैं बटर में, अब मैं ये जो कुकर में मैंने सब सामान डाल दिया था, अब ये इसमें मैं डाल देती हूँ। ये देखिए, फ्लेवर को इन्हांस करने के लिए मैं थोड़ा सा अब इसमें डाल रही हूँ काला नमक। आप जो है यदि आपको कम लगे सादा नमक तो आप थोड़ा सा और डाल सकते हैं इसमें। और इसको कर देते हैं हम मिक्स। और अब मैंने इस पर लगा दी है लीड। और अब एक सीटी लगने के बाद फिर मैं आपको रंगत दिखाती हूँ छोले की कैसी लगी। ये देखिए भाई छोले की रंगत, ये देखिए कितने स्वादिष्ट लजीज छोले बने हमारे। अब मैं बनाने जा रही हूँ पूरी, फिर खाते हैं हम chole puri. यहाँ हमारे छोले तैयार हो रहे हैं और यहाँ मैं पूरी के लिए डो तैयार कर रही हूँ। ये बिगनर्स के लिए हैं, जिनको डो लगाना नहीं आता पूरी का, वो ध्यान से देखें कि ये मैंने आटा ले लिया है। आटा अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। ये देखिए मैंने डाल दिया है इसमें नमक और अब मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी हल्दी। इससे क्या होगा कि पीली पीली सी जो पूरियाँ बनती है वो बड़ी ही अच्छी लगती है, स्वाद लगती है। और ये लिया है मैंने अजवाइन, इसको मैं थोड़ा सा क्रश कर लेती हूँ हाथ पे ऐसे, और इसका फ्लेवर जो है क्रश करने से इन्हांस होता है। इसके जो पार्टिकल्स हैं वो एकदम से इसमें अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएंगे जब हम आटे में इसको मिलाएंगे। और ये इसको हम कर लेंगे मिक्स। सारा जो है मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे जो ये तेल है ना, ये डाल दिया थोड़ा सा मोइन, ये देखिए। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद ये मैंने थोड़ा सा नवाया पानी किया है। नवाया का मतलब थोड़ा सा गर्म, हल्का गर्म। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम। ये हमने मिक्स कर लिया है आटे को और अब मोइन भी मिक्स हो गया है और अजवाइन, नमक और थोड़ी सी जो हमने इसमें हल्दी डाली थी वो थोड़ी मिक्स हो गई है। अब यहाँ हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे, ज़्यादा हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने आटे का डो नहीं लगाना, हमने पूरी का डो लगाना है। तो हम थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ये देखिए मैं थोड़ा थोड़ा ही डाल रही हूँ।
मैं आपको आटे का डो लगा के अभी दिखाती हूँ कि हमारा डो जो है वो कैसा होना चाहिए, कैसी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए डो की। ये देखिए, मैंने अभी फ़िलहाल ऐसा ही ये लगाया है डो। अभी मैं इसको दस मिनट रेस्ट के लिए रख देती हूँ, फिर मैं बताती हूँ कि अभी हमें क्या करना है आगे। मैंने कढ़ाई में चढ़ा दिया तेल और जो आटा था वो मैंने सबकी लोइयाँ बना ली। ये देखिए, ऐसी होना चाहिए आटा, ना ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा नरम। मैंने जो है पूरियाँ यहाँ तैयार कर ली हैं। अभी तेल जो है वो गर्म हो रहा है। थोड़ी सी ही टिप्स एंड ट्रिक्स से जो खाना इतना अच्छा बन जाता है। जो छोले हमारे बने हैं वो हमारे इतने लाजवाब, इतने लजीज छोले बने हैं कि देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। और जो हमारे अभी पूरी बनेगी उसमें थोड़ी सी मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स का इस्तेमाल किया बस, और हमारी पूरी भी तैयार हो जाएगी। ये देखिए, मैं थोड़ा सा इसमें डाल के देख लेती हूँ कि क्या हमारा तेल तैयार हो गया है। तेल जो बिल्कुल तैयार है। इसी स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे हमारी जो है पूरियाँ। ये देखिए, मैंने पूरी डाल दी। ये देखिए, पूरी जो है वो डाल दी है। अब ये पूरी अपने आप ऊपर आ जाएगी फूल के। ये देखिए, ये देखिए, मोइन यदि परफेक्ट हो तो पूरी जो है वो फूल जाती है, और अच्छे से यदि आटा लगा हुआ हो तो भी पूरियाँ जो है वो अच्छे से फूल जाती हैं। कई बार हमारी पूरी ना फूले तो भी चिंता की कोई बात नहीं है। ये देखिए, अब मैं इसी प्रकार से आपको सारी पूरियाँ तैयार करके दिखा देती हूँ।